कि बिस्मिल्ला रख्मान रहीम आज हम साइकेंडिर बियालोजी चैप्र नाबर वन होमियोस्टेसिस के अंदर किड्नी के प्राब्लम्स पढ़ेंगे यह इससे पहले हमने यूजिनरी सिस्टम पढ़ा जिसके हमने किड्नी को डिटेल्स में पढ़ा और नेफ्रॉन का स्ट्र क्य tomorrow स Johann Panicating प्राब्लम्स परदमिंगे मसलं किड्नी की कौन चन्य कोई मचे नेआएव सकता है मसलं किड्नी प्राब्लम्स आज एधार क्यों पहले सो कीड़नी प्राबलमस पढूने से पहले हमें थोड़ा बहुत रिवाइज करना बढ़ेगा मसलब हमने इसमें यह जूरीन फर्मेशँ अपधर लेखी छे किड़नी क्या कर रहे होते हैं मसलब सबसे पहले जो स्टेप था वह प्रैशर फिल्ट्रेट आता था प्रैशर फिल्ट्रेट देन जो सेकंड स्टेप था वह उसकी स्लेक्टिव री अब्सारप्शन थी अब हम इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि हम यह आल्रेडी पड़ चुके हैं सही तो यहां जो क्यान कि हमारे टापिक से कंसर्ण होगा वह exciting लिय्ट्री अवर्च्टिव रीशाप्शन में केमस्वन अगर कैल्सियम आइजंग करता है ठीक है कैल्चियम आइज वापिस रीचाइभशार्ब करेगा तो इसल्इट में करता है कि अगर कैल्शिम आइन जादे है था तो इट विल गॉना रियक्त ओग जालिक एसीड ठीक है सम्टाइम्स ओगजाली के सिन हमारे बलड में जादा हो जाता है मसलना अउगजाली के सिट हमारे पर कहां से आता है वेजटेबल होती हैं बहुत ही चाहिए से मैं चला है यहां पर नहीं लिखता बलके यह टाइग्रा से सो वेजटेपल स्पेशली टमेटो्स के अंदर और दाद यह थो धी ठीक है यादि क्याश्यम की कंसेट्रेशन जाधा हो और साथ कहलें कि जो ब्लट है उसके अंदर अगजालिक एसिड मुझूद हो से यह यारि चाहिंकrator जादा तो स्ट्रक्चर बनाऊ ना इस तरह सी च्बॉर्ट रियक्ट करें करेंगा साथ करेगा मेरे ख्याल से मैं शायद यह बना रहा हम बलकि इस तरह नहीं होता पढ़ता है यह होता है इसी तरह लाइक दबल ओ ऐच यहां पर भी एच दबल असा ठीड है ठीक है यह उग्जालीग एसे टीजिए ऑग्जालीक एसे रिएक्षाइं साथ रिक्ट करता है और कैल्शंग बना लेता है मसलिए यहां पर हो जाएगा एच पर फिर सी है तो यह क्या बन जाएगा हमारा पास कैल्शियम और जब कैल्शियम और जाद होती है तो यह किस शेकल में चला जाएगा स्टोन की शेकल में कैल्शियम और जाएगा सकता है इस तरह कैल्शियम यूरियेट क्रिस्टल्स भी बनते हैं ठीक है कैल्शियम औक्जलेट के लावा यूरियेट क्रिस्टल्स भी होता है हैं से इसको हम किड्नी स्टोन कहते हैं इसको यह आपको डाग्राव भी नदर आ रही है सो इसमें अगर आप देखें यह अपकी तो यह कहां पर यह यह यूरियन फरमेशिन के बाद ठीक है अगर यह यह जादा क्याशियम हो और आ कहलें कि और पिर यूरिक से जादा मुश क्या कहलें के function होता है कि it blockage ठीक है यह एक blockage से create कर देगा जहां पर भी मजूद होगा उस blockage से inflammation होती है ठीक है आप पूछेंगे जा इंफलमेशन क्या होती है छोड़ा इंफलमेशन को simple कह लें कि यह नहीं और गांड डामीज स्टार्ट हो जएगा और ऐसा साथ किड्नी खतम होना शूरू हो जिए और रिनल फैलिर की तरफ केस जाता जाएगा सब्सक्राइब अब इसमें जो कैल्शम ऑग्जलेट है ना यह जो स्टोन है यह और मुस्स सैंटी परसंट केसिस के नदर हमें किड्नी के स्टोन में यह मिल आएंगे कैशियम यूरियेट मिलेगा ठीक है यह यह के कम चांसे अब जादर कैल्शम ऑग्जलेट बनते हैं ठीक है जी और यह जो गट्टे होते जाएंगे और इनका स्टोन बजाएगा स्टोन करेंगा ब्लॉकेज करेगा ब्लॉकेज से जारे बात है सारा मैकनिज्म डि यह जो सारा स्टोन फार्मेशन का जो सा लिंक है यह जाकर किसके साथ होता है स्लेक्टिफ्री अब्लॉप्शन नहीं बाद रफा आएंज की कंस्ट्रेशन इतनी जादा होती है बलॉड के अंदर के वह आएंज जादा रिलीज होते हैं और जिसक वैसे वह जब आएंगे इ वहाँ पर आकुमलेट हो जाता है फिक है इनकी जो है कुमलेशन है ने अकुम्यलेशन ओफ कैलियों यह केक्ष्ञली यह स्टून बनाएगा ठीक है और यह स्टोन पर ब्लाक करेगा इंफ्लमेशन और डैमेज इसके अंदर आ जाएगा आप स्टोन बन गए हैं से अब स्टोन की ट्रीटमेंट क्या होती है बहुत सिंपल है आज कल की मौडरन टेकनलोजी के अंदर हम इसे नाम देता है लिथो ट्रिप्सी इसमें क्या ह सून करुछा हो आज कल्पदाबस क्या विप्र अरहन ट्रीप्सी ज्लिठों निसटों कर देने की वह सींपल है भी शेसें कि मशीन को मचिन कि किस किसमक्षण को अल्टरा सोनिक वेस पर यूज करते हैं तिक का अल्टरा सून्स का अफने नाम सुना होगा मोस्ली यह बहु से क्लेनिक्स के इंदर अल्ट्रा सूंड होता है ठीक है जिसके अंदर कैसे इंटर्नल किडनी स्टोन के सिंप्टम्स सबसे पेन होगा किडनी साइट पर ठीक है इसे हम हैं इन very होती है पैपने काविटी के पेन केडनी साइट पर होगा से उर्जर यूरिया है यूरिक केसिड है ठीक इनका लैवल जादा होता जाएगा blood के इन्दर ठीक है blood के इसका level जयादा हो जाएगा blood में यूरिया uric acid का level ज्यादा क्यों ज्यादा हो जेगा ज़िए बाद और जब kidney का function disturb होगा uria uric acid screen out नहीं होंगे और वह blood के अंदर जादा उनका level आजएगा से यह diagnosis के इसका link होता है अचा है अब है किड्नी के अंदर उसको ब्रेक किया जाएगा थूरू अल्टर सब्सक्राइब को स्टोंज नदर आ रहे हैं ठीक है पिक्चर चले मैं थोड़ी कर लेता हूं सो यह किड्नी स्टोंज है इसके पर यह अल्टर सौंज वेव बंबार कराएगे और यह किड्नी स्टों टूट है स्टोंज है इसके लिए नवट प्रासिस है नॉन सर्जिकल है ठीक है इसके अश्यार नहीं हूं सर्जिकल से हमेशाशा बचना चाहिए क्योंकि सर्जिस से अगर इंटर्नल आर्गन्स में इंफेक्शन आ जाज़े तो बहूर्ट डेंजरस चीज होते से थी सो यह हुआ है और फिर ट्रीटमेंट भी हमने उसके बात कर ली का इसके साथ एक की सथर्म भड़ते है रिनल फैल्यर का ठीक है रिलील क Kichi सोन्ट टेम होठी रिनल कर हो चिपने के लिए होता है और फैल्यर मीन कि anything had stopped its function say that renal stands for kidney and failure mean that it's not working properly it has stopped function renal kidney हमें इसे जहने में रखे करें जिस्था renal artery है renal vein है failure means failure यहनि किस चीद़ का ना काम करना निकम्मा होना जिसे हम कहते हैं निकम्मा होना सही so kidney का निकम्मा हो जाना किस तरह होता है कि कोई भी बज़ा हो हो मसल़ण किड़नी स्टोन हो मसल़ण किड़नी स्टोन मुझूद है एक वजो यह भी हो सकती है इस के लाबा किने स्टोन के लाभा इसके नदर क्यार के चिर्पनी को डिजीज की है और राव सुनों का मसला गूर्दू में पानी पढ़ जाता है इंफेक्शन होता है कोई न कोई ठीक है इसे हम किड्नी डिजीज को इनफेक्शन भी कह सकते है so इसके वैसे क्या होता है renal failure की तरफ केस जा सकता है किकनी काम करना बंद कर सकते हैं इसमें stage होते हैं पहले एक्यू único उर्ल पेर खिय् cat एक्यूम अलला जो अर्ली स्टेज पार हिए और अकassyू से क्या मराद काइसर यह कॵर्ण ही यह कॉर्णिक हुँ आदक समाध व्राता होता है तैक Gay Land स्टेज सो जो जो कहलें के किड्नी में डिजीज बढ़ती जाती तो सुकरता जाता और एक केस आता था जब वो कां कहना बंद करेटा है मसला यह रिनल फेलिएर हो चुका है रिनल फेलिएर के बाद जिक लाइवल जादा होगा ब्लैड के तर तीक है और यूरिया का लाइवल से ज़्यादा होगा पेन होगी आथा साथ ठीक है पेन भी होती है और यह इसके सारे सिंटम्स हैं जिसके दरी मिसे सरी एक। निनेफ्रान कि अगर डैमिज होगा नेफ्रान कि इस दैमिण आता है उसके चलो मेरीला पाट में आते हैं ठीक है योड है जादा हो का पैन फिल comes, तिस आप ये क्क यहां边 होते हैं इसाइट डैमिया था क्षाग चुछ के अंदर blood loss urine में blood आना शुरू हो जाता है फिशाब के अंदर blood आना शुरू हो जाता है से सो इजे जी जिनल फिलर के cases हैं और ही बहुत स्वेर किसम के होता है ये वन अगर kidneys काम करना बंद कर दें तो जो जहांदार है त्रीटमेंट पर आते हैं वर्थ और पॉसिबल ट्रीटमेंट सो ट्रीटमेंट इसकी थोड़ी सी कंप्लिकेटिड है और यह थोड़ी महंगी भी होती है किडिनी ट्रांस्प्लांट कर एक जाता है और इसके इलावा इसके आप्शन होता से यह दोनों टापिक्स पर गीक्नी ट्रांस्प्लांटेशन और यह दोनों के लिए और नेक्स एफ्रेस करेंगे सब तक जो हमने पढ़ा हुआ हम थौरा से रिवाइज कर लेते हैं अशून हमने स्टार्ट किया किड़नी प्राब्लम से तो इसमें हमें रपस दो थे दो प्राब्लम में जो हमने डिसकर्स करें खकेंगा थे और उसकी डियागोंजेज उसकी ट्रीटमन भी देखी और उसके पर वह पाद हमर पास रिइनल फेलियर है तो किनी स्टोन का लिंक कहाँ प्योंता है कि जब स्लेक्टिव रियबजर्प्शन हो हुए हुटी कैल्चिम आइज ज्यादा हो ठीक है और उग्जैली के सी में हुजूद और ऑपस में रियक्ट करते हैं और खेश़ हो बना लेते है इस जग़ए पर स्टोन बना हूए है एक नीचे स्टोन बना हूए है और यह ब्लाकेज कàngता है। और इससे Eleo स्वेर किसम की पेन होती है। स्टोन की दो टाइपस में लिए हुते हैं केल्चिम चय्यु यूरीयेर्ट है यह दो मेन स्टोन की टाइप से यूडियेट्स और ओगजिलेट्स ठीक है हमने का जिए वेजटेबल सोर्स से आता हम सब्सक्राइट्स के इसकी बहुत ज्यादा रेश्यों होती है और फिर हम चलेगे इसकी ब्रेकडाउन पर ठीक है जी हमने का जी अब इसकी ट्रीटमेंट क्या होगा कि स्टोन को हम शाक वेज़ प्रोवाइड करेंगा अल्टर सांट शार्क वेज़ जिसके स्टोन क्रेश होगा और यूरिन के दरीए वह पास आउट हो जाएगा उसका रिइनल फेलर प्याए कि किड्नी निकमा किस तरह होता है कि बास दफार किड्नी स्टोन जाया दे चाइब तो रिकोवरी जद्धी हो जाती है जर्वाइश स्टेश में रिकोवरी बहुत मुश्कील होती होती है ज्यादा ख्रो Halos आ जबर बढ जेगा कि को रिमूब करने किसका काम है किड्नी का हिने रिमूव नहीं करे, इसका लावग ज्यादा होज़ गां और फिर इसफ सटम्सटमेंट है को fut3 कम्लिकेटर नेधिय यह हर हफ्ते बहुत करावना पड़ता है ने ठीक है फिर हम इसकी आंका करें धिक्ति बात किन्य तरह में क्लिए रफाइन है कि यह आट है हम अगले रेक्टिर में कवर करें और यह झाल झाल